देखिए हम क्या पढ़ने वाले हैं, translation And rotational displacement क्या होता है। तो translation क्या होता है और रोटेशनल क्या होता है। Translation मीन्स हो गया जो translation displacement होगा वो सेम लाइन में जाएगा, जैसे कि ये हमारा है तो ठीक है। तो यहाँ पे ओ कोई एक पॉइंट है और यहाँ पे मान लीजिए कि पी कोई ऑब्जेक्ट है, ठीक। तो ये क्या किया कि मूव किया, मूव किधर करेगा, सिंपल एक लाइनिंग में ही मूव करेगा, ठीक है। जैसे कि इधर एक मूव किया, ये हमारा ओ से लेकर पी तक गया, तो पी से लेकर यहाँ पे पी डैश तक जाएगा, तो सिंपल एक ही लाइन में जो जाएगा तो उसे बोलते हैं हम क्या, translation बोलते हैं। और रोटेशनल में समझ में आ रहा होगा, रोटेट करेगा, जैसे कि ओ हमारा मान लेते हैं ओरिजिन है, ठीक है। तो यहाँ से कोई एक पॉइंट पी है, तो ये हमारा रोटेट करेगा, मीन्स क्या कि इसी को लेके, ये जो हमारा बेस है इसी को लेके वो हमारा रोटेट करेगा। जैसे यहाँ का डिस्टेंस अगर आर हो तो ये जो रोटेट करेगा, मीन्स इधर रोटेट करे या इधर किधर भी करे, तो यहाँ पे पी डैश हो जाएगा। और यहाँ पे जो वो चला जाएगा ऑब्जेक्ट, यहाँ से यहाँ तक ऑब्जेक्ट जाएगा, तो ये जो डिस्टेंस हो जाएगा वो मेंटेन ही रहेगा, आर ही रहेगा, ठीक है। यहाँ से सेम डिस्टेंस पे ही रोटेट करें। मान लेते हैं सर्कल, सर्कल जैसे हमारा होता है ना, ये सर्कल जैसे होता है, तो यहाँ पे कोई एक पॉइंट है, यहाँ पे सेंटर होता है, यहाँ पे कोई एक पॉइंट है P, ठीक है। तो ये रोटेट किया मीन्स इधर मूव किया, तो इधर मूव करेगा तो यहाँ पे P dash हो जाएगा, लेकिन डिस्टेंस जो होगा वो हमारा सेम ही रहेगा। तो वही होता है हमारा rotational motion, ये होता है। और translation मोशन मीन्स क्या कि सिंगल एक ही लाइन में जाएगा, ठीक, जैसे जा रहा है वो वैसे ही चलता जाएगा, ठीक है, मूव नहीं करेगा वो कभी भी। तो वही होता है हमारा translation एंड ये होता है हमारा रोटेशनल। तो देखिए चलिए इसका डिफिनेशन देख लेते हैं, डिफिनेशन आ सकता है तो डिफिनेशन देखिए, देखिए इसका डिफिनेशन नंबर 1 का क्या है कि translation का देखिए, translation displacement का देखिए सबसे पहले तो क्या होगा, if a particle be displace from, इसका फिगर बना लेते हैं, ठीक है। देखिए ए जो हमारा ओ है वो हमारा ओरिजिन है, ठीक, और यहाँ पे क्या कर रहा है कि इधर मूव करवाते हैं, ये हमारा पी पार्टिकल है, ठीक है, और ये हमारा यहाँ से मूव करके चला गया, यहाँ पे चला गया, ये हमारा पी डैश पे चला गया, ठीक, तो पी डैश पे चला गया। तो ये देखिए ये हमारा translation हो गया। तो यही लिखेंगे हम क्या, if a particle be displace from, कहाँ से कहाँ होगा, पी से पी टू न्यू पॉइंट, कहाँ पे, पी डैश पे, तो वही हम लिख रहे हैं displace from P to new point, new point जो कि हमारा हो जाएगा पी डैश पे, ठीक, in the direction of क्या, ओपी का डायरेक्शन, सेम डायरेक्शन में जाएगा। translation क्या होता है, सेम डायरेक्शन में ही जाता है। In the direction of OP where जो ओ जो है, O be the origin, O जो है हमारा ओरिजिन है, then such a displacement जो कि विदाउट रोटेशन, इसमें रोटेशन नहीं होता है, without rotation is called translation displacement, ठीक है। और देखिए क्या कि translation जो displacement होगा, जैसे हमारा O है और यहाँ पे क्या है कि P dash है, फिर यहाँ पे P है, तो अगर हम कितना हुआ वो displacement अगर हम निकालना चाहें कि यहाँ पे ऑब्जेक्ट था, यहाँ से यहाँ पे जो डिस्प्लेस किया तो वो कितना डिस्प्लेस किया, तो वो हम निकाल सकते हैं इजीली। अगर हमारे पास ओ पी डैश अगर वैल्यू यहाँ से यहाँ तक अगर वैल्यू दिया हुआ रहे तो, और यहाँ से यहाँ तक का वैल्यू दिया रहेगा तो इजीली हम निकाल लेंगे। इसमें हम इसको माइनस कर देंगे तो वो हमारा निकल जाएगा। तो देखिए लिखेंगे क्या कि translation displacement जो हमारा होगा, displacement इक्वल टू क्या हो सकता है, देखिए यहाँ पे translation displacement तो ये हो गया कि यहाँ से यहाँ ऑब्जेक्ट गया है, तो ये हमारा पी पी डैश, ठीक है। तो translation displacement ये हो गया इक्वल टू, देखिए क्या कि ओ पी डैश में माइनस कर देंगे ओ पी, तो हमारा निकल जाएगा ये वैल्यू। यहाँ पे अगर पूरे में इसको माइनस कर देते हैं तो यहाँ पे वैल्यू तो निकल जाएगा, यही तो हमारा डिस्प्लेस हुआ है, तो यही हमारा निकल जाएगा, ठीक। Then अब देखिए देखेंगे rotational displacement का डिफिनेशन, ठीक है। तो सेकेंड नंबर rotational displacement, तो क्या करेंगे, देखिए इसका भी फिगर बना लेते हैं। इसका जो फिगर होगा इसको लिख लिए, ठीक है, यहीं पे बनाते हैं, इसको इरेज करते हैं। देखिए ओ कोई हमारा ओरिजिन था और यहाँ से गया है हमारा कोई एक ऑब्जेक्ट यहाँ पे है, ठीक है। ये हमारा जो है वो आर है, ठीक है। जो यहाँ पे डिस्टेंस होगा ओपी का वो हम आर ले लेते हैं डिस्टेंस। तो देखिए यहाँ से रोटेट किया, मीन्स ऐसे रोटेट किया और ये हमारा पी डैश हो गया, तो ये जो डिस्टेंस बनेगा ये भी हमारा आर ही होगा डिस्टेंस, ठीक। तो बस यही करना है, मीन्स क्या कि ओ जो हमारा है वो ओरिजिन लिखना है। तो देखिए इसका डिफिनेशन लिखेंगे, let O be the origin, O जो हमारा है ओरिजिन है, कोई एक फिक्स पॉइंट है, ठीक है, और a fixed point if the particle displace ओनली बाय क्या, रोटेटिंग, मीन्स यहाँ पे रोटेशन हो रहा है, तो rotating the body about O से, ठीक है। तो then such displacement without, इसमें क्या होगा, देखिए इसमें क्या होगा कि translation इसमें नहीं होगा, तो विदाउट translation अपनी पोजीशन से देखिए क्या कि ये हमारा इस डायरेक्शन में जा रहा था, तो अगर यही डायरेक्शन में चला जाता तो हमारा तो हो जाता translation, लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है कि ये हमारा रोटेट कर रहा है, इसमें translation नहीं हो रहा, सेम सेम डिस्टेंस पे रह रहा है, तो हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा विदाउट translation होगा, इसमें translation थोड़ा सा भी नहीं होगा, ठीक। Is called क्या होगा, rotational displacement, rotational displacement, इसी को बोलते हैं rotational displacement, ठीक है। देखिए और यहाँ पे क्या है कि ये जो डिस्टेंस है OP और OP का डैश है जो है वो हमारा सेम इक्वल है, ठीक। तो हम लिखेंगे क्या कि इन अंडर रोटेशनल रोटेशन लिखिए तो P and क्या कि P dash, ठीक है, are the two position of the particle. Then देखिए क्या कि OP जो होगा इक्वल टू क्या हो जाएगा, OP dash हो जाएगा, सेम सेम हो जाएगा हमारा। ये जो डिस्टेंस रहेगा इसका दोनों बीच का एक्चुअली में जो है वो हमारा सेम सेम रहेगा, ठीक है। और OP means यहाँ से ऑब्जेक्ट रोटेट करेगा P dash पे, न्यू पॉइंट पे, तो डिस्टेंस सेम रहेगा और इसमें translation मोशन नहीं होगा, ठीक है। इसी को बोलते हैं हम rotational displacement बोलते हैं, ठीक।